आज के सेशन के लिए हमने उस इंपॉर्टेंट डे टाइम फ्रेम की कैंडल को कैसे फाइंड किया है और आप कैसे अपने ट्रेडिंग के वक्त में उस इंपॉर्टेंट कैंडल को फाइंड करोगे, इसके ऊपर आज एक डिस्कशन करेंगे। एंड सिप्ला के अंदर देखिए, यहाँ पर जहाँ निकले, यहाँ पर बहुत सारी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने लग गए थे, बिकॉज अपनी इस रेंज के ऊपर ही प्राइस ने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कर दिए थे। जब यहाँ पर वॉल्यूम्स ऑन करेंगे, देखिए पूरे दिन के सबसे ज़्यादा volume इस कैंडल में है। कंफर्मेशन मिल रही थी कि हम यहाँ से निकल जाएँ। सो इसी एक छोटी कंफर्मेशन के साथ हम यहाँ से बाहर निकल गए थे। सो ट्रेडिंग बुक ओपन ओपन करते हैं अपनी एंड लॉग इन है, प्री लॉग इन, ओके। सो यहाँ से हम लोग पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओके, ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है टेन थाउजेंड के अराउंड हमारा प्रॉफिट था, एक डिसेंट सा प्रॉफिट। इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं पेज को। ओके, आज हम इसकी अपडेट दे रहे थे आपको अपने TELEGRAM CHANNEL पर, बिकॉज मॉर्निंग में भी ये स्टॉक हमने आप लोगों को दिया था। इसकी ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। टोटल देखिए नाइन हंड्रेड क्वांटिटीज़ के साथ हमने आज का ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था एंड काफ़ी मार्केट साइडवेज रही, ना तो एक्चुअल टारगेट हमको मिला और रिवाइज टारगेट हमको अचीव हुआ वो भी काफ़ी समय के बाद में। तो टोटल देखिए नाइन हंड्रेड क्वांटिटीज़ के हमारे सारे के सारे ऑर्डर्स एक्टिव हो गए थे, नहीं आया था। सो पोजीशन बुक में चलते हैं वापस। सो एक ठीक ठाक प्रॉफिट और एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमारा आज के सेशन का सिप्ला के अंदर मिला। एंड अब हम बढ़ेंगे अपने एनालिसिस की तरफ। पूरी तरह से one by one tick by tick एक एक कैंडल को हम लोग एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। शुरुआत करते हैं डेली टाइम फ्रेम से। ये जितनी भी रेंजेस हैं सबको हम क्लियर कर देते हैं, बिल्कुल वॉश आउट कर देंगे ये chart. And daily time frame पर आप चलिए। हर बार जितने भी वीडियोस हैं मेरे सभी में हम हर बार आपको प्रीफर करते हैं कि डेली टाइम फ्रेम पर एनालिसिस आप जरूर कर लिया करो, बिकॉज यहाँ से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। जैसे आज मार्केट ने कहाँ तक अपना एक हाई लगाया था और हमने जो अपना स्टॉप लॉस लगाया था उस हाई के ऊपर लगाया था। यहाँ पर देखिए उस एक कैंडल तक, अभी हम अगर आपको बता दें तो जैसे ये वाली एक कैंडल आप देख रहे हो ना, सेवनटीन ऑफ फेब्रवरी की कैंडल, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट कैंडल थी। बट इस एक इंपॉर्टेंट कैंडल तक हम पहुंचेंगे कैसे, किस तरह से हम आइडेंटिफाई करेंगे, डिलीट कर दीजिए इसको। आप एक सिंपल सा काम करिए। सबसे बड़ी चीज तो प्राइस अगर अप साइड की तरफ जाएगा तो रेजिस्टेंस ब्रेक करता हुआ जाएगा, डाउन साइड की तरफ गिरेगा तो सपोर्ट्स को ब्रेक करता हुआ गिरेगा। इसको तो रट लीजिए। ये मान लीजिए कोई एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस अगर अप साइड की तरफ जाएगा रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए, डाउन साइड की तरफ गिरेगा तो सपोर्ट्स को ब्रेक करते हुए। ये छोटी सी चीज मालूम सबको होता है, इसमें कोई नई चीज नहीं, लेकिन इनका यूज कैसे करेंगे, इसको इंप्लीमेंट कैसे करेंगे, थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत आपको यहाँ पर पड़ेगी। Low and high in the sense कि एक ये लो हाई, अगेन ये वाला देखिए एक लो लगा, हाई और वापस से प्राइस ने यहाँ पर आकर के कहीं लोज लगा दिए अपने। इस एक रेंज को मार्क नहीं करेंगे हम, यहाँ पर जो मार्किंग करेंगे अपनी सेवन ऑफ फेब्रवरी की कैंडल को मार्क करेंगे। इस एक कैंडल को आप मार्क कर लीजिए। देखिए हम लोग अपने उस स्विंग तक पहुंच चुके हैं जिसको कि हमने आपको बताया, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी ये एक कैंडल सेवन्थ ऑफ फरवरी की हम इंपॉर्टेंस या फिर सेवन्थ ऑफ फरवरी को इंपॉर्टेंस ना देते हुए हम सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी को ही क्यों इतनी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, बिकॉज ये अपना एक स्विंग था, प्राइस ने एक हाई लगाया एंड हाई लगा देने के बाद में प्राइस ने अपने स्विंग को ब्रेक कर दिया डाउन साइड की तरफ। मतलब एक हाई लगता है एंड हाई के बाद में प्राइस ने अपना ये स्विंग ब्रेक कर दिया। वापस अगर प्राइस किसी ने एक स्विंग को ब्रेक किया तो ये नीचे की तरफ गिरना चाहिए। अगले दिन देखिए उसने क्या किया, एक गैप अप ओपनिंग दे दी। गैप अप ओपनिंग दी है तो यहां से क्या होना चाहिए प्राइस के अंदर, जिस एक ग्रीन कैंडल के थ्रू प्राइस ने गैप अप ओपनिंग दी, इसके ऊपर देखिए प्राइस सस्टेन नहीं हो पाया, जबकि होना चाहिए क्या, बिल्कुल अपोजिट। इसे ग्रीन कैंडल के ऊपर प्राइस को सपोर्ट फॉर्म करते हुए अप साइड की तरफ निकलना होता है। डोंट बी कंफ्यूज, बिकॉज ये एक सिंपल सी चीज़ है, समझने की कोशिश कीजिएगा। थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा शुरुआत में, लगता है कि टफ है टफ है, कुछ टफ नहीं है इसमें। सिंपल हम लोग क्या कर रहे हैं, एक कैंडल को उठा रहे हैं और कैंडल को पकड़ करके रीड करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रैक्टिस करो आप, इससे ईजी कुछ होगा ही नहीं। एक देखिए स्विंग लगा, एक हाई लग गया। अब अगर प्राइस को नीचे जाना तो अभी जो चीज़ हमने आपको बताई कि सपोर्ट ब्रेक करेगा प्राइस नीचे गिरेगा। सपोर्ट ब्रेक हुआ, क्या होना चाहिए, नीचे गिरना चाहिए, बट हो तो रहा है इसका जस्ट अपोजिट कि प्राइस मेरा अप साइड की तरफ भाग रहा है। लेकिन एक पॉइंट जो यहाँ पर देखने वाला है, अगर ये स्ट्रॉन्ग भी है तो क्या करना होगा, अपनी इस ग्रीन वाली कैंडल के अप साइड में प्राइस को निकलना होगा। क्या प्राइस अप साइड की तरफ निकला? हाँ निकला। यहाँ पर देखिए प्राइस मेरा अप साइड की तरफ इसने जाने की कोशिश की एंड सिक्सटीन, सिक्सटीन ऑफ फरवरी की कैंडल का हाई ब्रेक करने की कोशिश की, बट अगेन प्राइस हमारी रेंज के अंदर ही आकर के क्लोज हो गया। जब से प्राइस मेरा इस रेंज के अंदर आकर के क्लोज हुआ है तब से प्राइस देखिए हमारा इस वाली रेंज के बाहर नहीं निकला है। और वो कैंडल हमारी कौन सी थी, सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी की कैंडल। आप इसको मार्क कर लो। ये दो रेंजेस देखिए हमने यहाँ पर मार्क कर ली। इस कैंडल को आप डिलीट कर दो। समझ में आ रहा है, बहुत छोटी सी चीज़ है, सिंपल सी चीज़। प्राइस ने एक स्विंग लो लगाया, हाई लगाया। अगर प्राइस को मेरा गिरना तो नीचे गिर जाए, उसने देखी एक अच्छी खासी हमारी क्लोजिंग दी। बट नेक्स्ट डे क्या किया मार्केट ने, अप साइड की तरफ ओपनिंग और अप साइड की तरफ क्लोजिंग दी। वाकई में अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो ऊपर निकलना चाहिए। कोशिश भी की गई प्राइस के ऊपर जाने की, बट वापस प्राइस मेरा नीचे आ गया। नीचे कौन सी कैंडल आई है, ये वाली। और जब से हमारी सिक्सटीन ऑफ फरवरी की कैंडल डाउन साइड की तरफ, सेवनटीन ऑफ फरवरी की कैंडल डाउन की तरफ आई है, तब से देखिए प्राइस मेरा ऊपर नहीं जा पाया है। एक भी कैंडल ऐसी नहीं जिसने अप साइड की तरफ क्लोजिंग की हो। मतलब यहाँ पर हमने कुछ नहीं भी करते हुए दो इंपॉर्टेंट रेंजेस मार्क कर लिए, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने मार्क कर लिए हैं। अब आ जाओ आप लोअर टाइम फ्रेम पर। मॉर्निंग में हमने आपको कुछ एक रेंजेस मार्क करके दी थी। देखिए आज इस रेंज ने किस तरह से वर्कआउट किया है। प्राइस उस रेंज पर जा रहा है, नीचे गिर रहा है, वापस उस रेंज पर जा रहा है, नीचे गिर रहा है। ये चीज़ हो रही है। जब प्राइस अप में था मॉर्निंग में, जब ये अप ट्रेंड हमें शो कर रहा था, तो कुछ एक रेंजेस हमने आपको मार्क करके दी थी। अब लोअर टाइम फ्रेम पर इस सिप्ला का चार्ट है, इसके अंदर एक छोटी सी चीज़ आपने गौर की, ये आज की हमारी 9:15 की कैंडल है। अभी जब हम देख रहे थे इसको तो ये ग्रीन थी, बट अब वापस से रेड हो गई है। चार्ट बनने के बाद में थोड़ा सा आप देखोगे कि कैंडल्स के कलर्स कभी-कभी चेंज होंगे। सिप्ला अगर हम आपको दिखाएं तो मॉर्निंग में देखिए, मॉर्निंग में सिप्ला की ये वाली कैंडल 9:15 की कैंडल है, ये देखिए ग्रीन कैंडल थी। देखिए अब इस कैंडल का कलर हो गया रेड। एक बार इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, अभी भी कैंडल का कलर रेड ही है, कोई बात नहीं, ये चलता रहता है। हम लोग फोकस करते हैं अपने एनालिसिस के ऊपर। अब देखिए मॉर्निंग में ये कुछ पॉइंट्स थे जो हमने आपको मार्क करके भेजे थे।
अब यहाँ से हमें इनके अंदर की कंफर्मेशन चाहिए थी, बिकॉज अगर हमें ये trade करना है तो कैसे करना होगा। हायर टाइम फ्रेम पर आपने देखा कि प्राइस मेरी रेंज के ऊपर बिल्कुल भी क्लोज नहीं कर पा रहा है और जो रेंज हमने आपको मार्क करके दी थी वो उसके आसपास ही ट्रेवल कर रहा है, बिकॉज उसके नीचे ही trade कर रहा है। अब हमें क्या करना है, अगर प्राइस मेरा इस रेंज से बार बार गिर रहा है, इस रेंज के पास से ही हमें अपनी कंफर्मेशन का वेट करना होगा। ये चीज़ क्लियर। अब छोटी सी चीज़ है गौर करने वाली, प्राइस ने प्रीवियस टू प्रीवियस डे के सेशन में क्या किया था, एक हाई लगाया और गिर गया। ये हाई हम किस तरह से कैलकुलेट कर रहे हैं उसके सेशन के बिहाफ। प्राइस ने हाई तो लगाया बट वो अपनी रेंज के अंदर ही रहा। उसके बाद में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ, प्राइस ने वापस से एक हाई लगाया है और प्रीवियस डे का हाई ब्रेक किया है बट नीचे गिर गया। आज भी मार्केट ने क्या किया है, एक हाई लगाया और इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया, नीचे गिर गया। अब आप यहाँ पर एक चीज़ देखिए, हम इसका हाई मार्क कर लेंगे। हाई मार्क कर लिया। अब आ जाइए फाइव मिनट्स पर। हमने अभी तक क्या देखा कि इसके अंदर हमें जो अपॉर्चुनिटीज़ फाइंड करनी है वो होनी चाहिए मेरी लोअर टाइम फ्रेम पर शॉर्ट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी। ओके, अब देखिए ये मेरे पास कुछ रेंजेस निकल आई। अब हमें यहाँ से अपनी कंफर्मेशन चाहिए एंड इसके अंदर हमने जो अपनी एंट्री बनाई थी नौ सौ उनतीस रुपये पर हमारी एक रेंज थी जिसको कि हमने डिफाइन किया और वहीं पर अपनी एंट्री ली। तो नाइन टू नाइन पर एक रेंज आप ड्रॉ कर लीजिए। ओके, बाकी सबको हम डिलीट करते हैं। रेंजेस अगर आप वीडियो स्किप करो तो बहुत सारी चीज़ें मे भी ऐसा होगा कि वो फ्लैश हो जाएंगी, वो आपको समझ में नहीं आएंगी, बिकॉज जब हम रेंज ड्रॉ कर रहे हैं उस वक्त आपने स्किप कर दिया तो आपको समझ में नहीं आएगा कि लाइन कहाँ से आ गई, बस आपको दिखेगा कि हाँ लाइन आ गई है। एक एंट्रीज के लिए हमने अपनी रेंज जिस पॉइंट पर हमने एंट्री ली थी वो रेंज हमने अपनी यहाँ पर ड्रॉ कर दी। डाउन साइड की तरफ जब प्राइस मेरा नीचे की ओर गिरा और वापस से देखिए अप साइड की तरफ जाते हुए प्राइस ने जो रिजेक्शन लिया है वो कल के हाई से लिया। वापस जब ये अपनी रेंज के अंदर एंटर करने लग गया, हमने इसके अंदर अपनी एक पोजीशन बनाई। ये तो है फाइव मिनट का चार्ट। अभी जब आप इसको तीन मिनट के टाइम फ्रेम पर देखोगे तो आपको अच्छी कैंडल्स आपको दिखाई पड़ेंगी। देखिए प्राइस ने क्लोज किया है और डाउन साइड की तरफ भी गिर गया। थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम है एंड अब आइए वन मिनट के टाइम फ्रेम पर। वन मिनट के टाइम फ्रेम पर आपको यहाँ पर कंफर्मेशंस मिल जाएंगे। अपनी रेंज के पास में प्राइस नीचे की तरफ आया, काफ़ी अच्छी तरह से प्राइस यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है। हम बिल्कुल भी आपको रिकमेंड नहीं करेंगे कि आप one minute even three minutes के टाइम फ्रेम पर भी आप काम करो। मार्केट बहुत ज़्यादा जब वॉलेटाइल होती है तब हमें शिफ्ट करना पड़ता है वन मिनट और थ्री मिनट पर। हम बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करेंगे आपको कि आप वन मिनट और थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर, बिकॉज यहाँ पर बहुत स्पीड से काम होता है। एक मिनट में एक कैंडल बनेगी और फाइव मिनट्स में फाइव मिनट में एक कैंडल बनेगी, वो ज़्यादा अच्छी होगी, नॉइसेस कम होगी। और जो स्टॉप लॉस हमने यहाँ पर लगा दिया, जस्ट जो हमारा स्विंग हाई था nine thirty two point three zero लगभग, ये हमारा स्टॉप लॉस बना था आज के दिन का। एंड टारगेट्स आपको मालूम ही है, हम लगातार अपडेट कर रहे थे अपने TELEGRAM CHANNEL पर। मॉर्निंग की जो लो लगा था, मतलब नाइन फिफ्टीन की कैंडल का जो लो पॉइंट था, आज का मेरा ये टारगेट था। हम सोच रहे थे कि प्राइस अगर नीचे गिरेगा तो इस रेंज पर आकर के हम अपने प्रॉफिट्स बुक कर लेंगे, बट प्राइस वहाँ आया नहीं, वो ऊपर ही निकल गया। और ये जो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए थे, हमारी दो बजकर पंद्रह मिनट के बाद में जो एक्टिविटी हुई थी, यहाँ से फिर हम बाहर निकल गए। देखिए इसने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट किए, प्राइस नीचे नहीं गिरा और ये ऊपर ही निकल गया। आज का अपना ट्रेडिंग सेटअप यही है। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो अभी हमने आपको बताई है, एक फ्लुएंस में बता दी है कि हायर टाइम फ्रेम पर किस तरह से हमने यहाँ पर अपनी उस इंपॉर्टेंट कैंडल को फाइंड किया। आप किसी भी स्टॉक में आप T bank Nifty option trade करो, कुछ भी कर रहे हो, जस्ट हमने क्या किया, स्विंग्स को मार्क किया एंड उन स्विंग्स के पास में अपने कैंडल्स की एक्टिविटीज़ फाइंड। एक बार हम लोग और इस चीज़ के ऊपर गौर करेंगे, जैसे कि स्विंग हमारा किस कैंडल ने लगाया था, सेवेंथ ऑफ फेब्रवरी की कैंडल ने। सेवेंथ ऑफ फेब्रवरी का आप लो मार्क कर लो। देखिए इसने एक सपोर्ट बना दिया, प्राइस मेरा नीचे की तरफ गिरा और प्राइस कहाँ से गिरना शुरू हुआ है, सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी की कैंडल से। तो इस एक कैंडल का लो मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। स्विंग को प्राइस ने ब्रेक किया एंड ब्रेक किस कैंडल ने किया था, हमारा सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी की कैंडल ने। कंटिन्यू यहाँ से डाउनफॉल आया। किस कैंडल से शुरू हुआ था डाउनफॉल, सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी से। हमने इस कैंडल का लो मार्क कर लिया एंड इस एक कैंडल का लो और मेरा जो स्विंग था सेवेंथ ऑफ फरवरी का लो, यहाँ से हमने अपनी कंफर्मेशंस ली एंड डे हाई का हम वेट कर रहे थे। डे हाई के पास में जब प्राइस पहुंचा तो कंफर्मेशन हुआ, वो पास में पहुंचा इन द सेंस कि प्राइस उसके ऊपर फिर सस्टेन नहीं हो पाया, वो नीचे गिर गया। अब अगर इसको ऊपर जाना तो क्या करना होगा कि अपना डे हाई ब्रेक करके ऊपर निकल जाता और मेरा स्टॉप लॉस ले लेता। तो हर बार हमने आपको ये चीज़ बताई है, स्टॉप लॉस अगर लगाना है तो आप डे हाई पर अपने स्टॉप लॉस लगाओ, बहुत ज़्यादा सेफ स्टॉप लॉस होगा वो। और डीपली आपको Price Action को सीखना और समझना है तो आप मेरा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लो। जितना भी हो सकता है वहाँ पर हम आपकी हेल्प करने की कोशिश करते रहते हैं। तो वीडियो से अगर आपने कुछ सीखा है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिए। एंड हम देखते हैं कि आप लोग चैनल पर आते हो, वीडियो देखते हो, आपको समझ भी आता होगा, बट आप उसको लाइक नहीं करते। अगर आप लाइक करोगे तो हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और, और भी ज़्यादा हम अप्रिशिएट होंगे इस तरह के वीडियोज़ आपके साथ शेयर करने में, एनालिसिस को और अच्छी तरह से आप लोगों के साथ एनालाइज करने में। Thank you, good bye and we will meet again.